नमस्ते दोस्तों, तो दिन है शनिवार और सुबह के बजे हैं छः, स्टार्ट हो चुके हैं हमारे जो रिस्पॉन्सिबिलिटीज़ होती हैं वो सब लेडीज़ की रिस्पॉन्सिबिलिटीज़ होती हैं ये। तो स्टार्ट कर चुकी हूँ मैं अपना रूटीन मॉर्निंग का, जो कि सबसे पहले मैं स्टार्ट कर रही हूँ राजमा को बॉईल करने रखना, क्योंकि इसमें जितना समय लगेगा इतने में मैं थोड़े बहुत और काम निपटा लूँगी और इतने में ये बॉईल हो जाएंगे। इसमें मैं ज़्यादा कुछ नहीं डालती बॉईल करने के लिए, सिर्फ नमक और थोड़ी सी हींग डाल देती हूँ, क्योंकि राजमा को थोड़ा सा डाइजेस्ट होने में ना मुश्किल होती है। तो अगर हम उसमें ज़रा सी हींग डाल देते हैं या आपके पास तेज़ पत्ता है तो ये चीज़ें जैसे इलायची हो गई मोटी एक आध आप डाल देंगे ना तो ये आपको इजीली डाइजेस्ट हो जाता है, प्रॉब्लम नहीं करता है। तो यहाँ मैं बर्तन कर लूँगी। वैसे मैंने रात को जो है बर्तन कर दिए थे, बट थोड़े बहुत से ही बर्तन थे, बहुत ज़्यादा नहीं थे। तो मैं सबसे पहले क्या कर लूँगी, जो भी प्लेटफॉर्म थोड़ा बहुत गंदा हुआ है ना उसे क्लीन कर लूँगी, और जो बर्तन थोड़े बहुत थे रात के रह गए उसे मैं साफ़ करके लगा दूँगी। जो हम बर्तन जब हम धोते हैं उसका जो वेस्ट निकलता है उससे अगर आप एक अलग से उसमें गीले वेस्ट को डाल के करें साइड में तो ज़्यादा ठीक रहता है। तो मैं वैसे ही करती हूँ, गीला वेस्ट जितना होता है उसको सबको साइड में कर देती हूँ। और यहाँ पे अभी मैं स्टार्ट कर चुकी हूँ अपने फ्रिज की क्लीनिंग, क्योंकि फ्रिज थोड़ा सा ना गंदा सा हो जाता है। वो सबके घरों में अगर हम यूज़ करते हैं ना फ्रिज को, जैसे हम दूध रखेंगे या कोई भी सब्जी, कभी थोड़ी बहुत उसमें गिर जाती है। और ये मैंने अपना फ्रिज को ऐसे ऑर्गेनाइज़ किया हुआ है, छोटी छोटी बास्केट लगा के ना। इसमें देखिए हम लोग इतने कोई वो है नहीं कि बहुत ज़्यादा मतलब कुछ ऐसा ऑर्गेनाइजर्स या फिर इस तरह से हम कुछ ज़्यादा ले सकें, तो नॉर्मल नॉर्मल सी चीज़ें जो होती हैं वो इस तरह ही हम रख देते हैं। छोटी छोटी बास्केट्स हैं ये, इसके अंदर मैं छोटी चीज़ें जैसे जिनमें थोड़ा कीड़े लगने का डर रहता है उसे मैं रख देती हूँ। और ये मैंने मैट्स बिछाए हुए हैं, तीनों पे मैंने मैट्स नहीं बिछाए हैं, दो पे बिछाए हुए हैं। और ये मेरी जो फ्रूट बास्केट है ये भी काफ़ी बड़े साइज़ की है फ्रिज में ना। तो वैसे ये इतना गंदा था नहीं, मैं एक्चुअली इस तरह से क्लीन करती रहती हूँ, बट इसकी जो डीपली क्लीनिंग होती है ना वो कुछ अलग तरीके से होती है, उसे मैं ज़्यादा नहीं, मंथ में एक बार ही कर पाती हूँ, क्योंकि इतना टाइम होता नहीं कि उसको मतलब इतना अच्छे से मैं वीकली कर पाऊँ। वीकली तो मैं इस तरह से ही हर हफ्ते में दो बार या जैसे लगता है मुझे जब जब ये गंदा है तो मैं इस तरह से साफ़ कपड़ा लेके ना अच्छे से इसे साफ़ कर देती हूँ। यहाँ मैं राजमा के तड़के के लिए तैयारी कर लूँगी, जिसके लिए मैं प्याज और हरी मिर्च और टमाटर, और अगर आपके पास लहसुन अदरक है ना तो आप वो ज़रूर डालिए, अगर आपके पास वो नहीं है तो आप उसका पेस्ट भी यूज़ कर सकते हैं। उससे क्या होता है, एक है ना चरचरापन सा आ जाता है सब्जी में, एक अलग सा टेस्ट आ जाता है सब्जी का ना, उसमें फिर आप ज़्यादा कुछ मसाले नहीं भी डालेंगे ना तो भी बड़ी टेस्टी सी बन जाती है। सिर्फ नमक मिर्च हल्दी डाल के भी अगर आप बनाएंगे ना तो भी बड़े अच्छा टेस्ट आ जाता है सब्जी का। तो ये मेरे लड्डू गोपाल अभी इनको उठा लेंगे क्योंकि ये तो बहुत देर तक सोते रहेंगे अगर इन्हें ना उठाया जाए तो। तो ये काम तो भाई बहुत ज़रूरी है इनको उठाना, तो इनको मैं उठा लूँगी। देखो बड़े क्यूट से हैं ये, आप इनको देखोगे ना जब तो बस देखते ही रह जाओगे इनको, तो बस देख के लगता है कि नहीं ये मेरे तीनों के तीनों बड़े क्यूटी क्यूटी पाई से हैं। और यहाँ पे मैं क्लीनिंग स्टार्ट कर चुकी हूँ। क्लीनिंग के लिए जो है मैं ये पहले सबसे पहले तो ये जितना भी फैला होता है उसको मैं सही करूँगी। वो तो सबके घरों में <laughs> जहाँ तक मुझे लगता है कि इंडियन घरों में तो ये सामान फैलना तो बड़ा कॉमन सा है। तो ये सारा सामान को मैं पहले सेट कर लूँगी, चादर साफ़ कर लूँगी। जो बेडशीट चेंज होती है ना वो मेरी वीक में दो बार होती है, एक तो संडे को, एक वेंसडे को। संडे व्लॉग में आप देखेंगे बेडशीट चेंज करता हुआ। तो <laughs> झाड़ू लगा के मैं पहले सबसे पहले तड़का लगाऊंगी क्योंकि पोंछा मैं सबसे लास्ट में लगाती हूँ। झाड़ू लगाने के बाद फिर जो है मैं सब्जी को तड़का दे लूँगी क्योंकि बेटे को देर हो रही है स्कूल जाने के लिए। सबसे पहले मैं जो चावल और ये जो राजमा है बना के उसको भेज के उसके बाद बाकी के जो काम है वो स्टार्ट करूँगी। किचन के एक्चुअली राउंड्स हो जाते हैं, सिंगल राउंड में आप सारा काम नहीं कर सकते हैं किचन का, उसमें आपको राउंड्स देने होते हैं। फर्स्ट राउंड में आप जो बेसिक चीज़ें हैं वो करके आएँ, सेकंड राउंड में आप जो और बच्चे को टिफ़िन देना वो थर्ड राउंड में अपने लिए, तो ये आपको करना ही होता है। एक ही बार में किचन का काम आप नहीं कर सकते पूरा। तो राजमा बॉयल हो चुके हैं, इधर तड़का भी रेडी हो चुका है। इसमें मैंने थोड़ी सी कस्तूरी मेथी ऐड की है, ज़्यादा मैंने मसाले ऐड नहीं किए हैं, नमक मिर्च हल्दी गरम मसाला, that's it. तो ये अभी तड़का जो है रेडी हो चुका है। घी हल्का सा सेपरेट हो जाए तो आप इसमें राजमा ऐड करें और आपको जितनी भी ज़रूरत हो पानी की आप इसमें पानी उतना डालें। वैसे अगर हम चावल के साथ के लिए बनाएंगे तो और पानी डालना होगा, वरना तो इतना इनफ है। इससे ज़्यादा आप आ, मतलब अगर आपको परांठे के साथ रोटी के साथ खाना है तो बहुत ज़्यादा पतले राजमा ना बनाएं, तो बहुत टेस्टी बनते हैं। यहाँ मैं चावल चढ़ा दूँगी। चावल को मैं ज़्यादा कुछ ऐसा करके नहीं बनाती हूँ, सिर्फ चावल डाले, पानी डाला और उसमें नमक और थोड़ा सा रिफाइंड ऑयल, इससे ज़्यादा मैं कुछ नहीं डालती हूँ। नॉर्मल तरीके से चावल बना देती हूँ। और चावल को जब आप वॉश करते हैं ना तो तीन से चार बार अच्छे से वॉश कर लें, जिससे कि जो उसका वाइट वाइट पानी निकलता है ना वो एकदम मतलब साफ़ हो जाए। तो यहाँ पे आ गई हूँ मैं इसको, ये देखिए रेडी होने के बाद ये फिर से सो गया। मतलब एक बार बच्चों को उठा दो, तैयार करवा दो और उसके बाद वो फिर सो जाते हैं, उनको ज़बरदस्ती उठाना पड़ता है। <laughs> तो इसको मैं उठा रही हूँ कि भाई टाइम हो रहा है, उठ जाओ। यहाँ मैं आ गई हूँ मॉपिंग के लिए, तो मैं मॉपिंग कर लूँगी।
यहाँ बन चुके हैं मेरे चावल और अब मैं सबसे पहले बेटे को भेजूँगी स्कूल क्योंकि उसको देर हो रही है। और ये गरम गरम है ना, इसको थोड़ा ठंडा करके ही डालना पड़ेगा बिकॉज़ ये अगर हम गरम गरम पैक कर देते हैं ना, एक तो डिब्बी जो होता है ना उसका अलग सा ही हो जाता है, मतलब <laughs> गरम गरम मुझे पता नहीं क्यों समझ में नहीं आता पैक करना। और देखिए यहाँ मैंने प्लांट्स को पानी दिया था और कितने ग्रीन ग्रीन और प्यारे कहते हैं ना, जब हमें खाना मिल जाता है हमें एनर्जी आ जाती है ना, ऐसे <laughs> प्लांट्स में भी एनर्जी आ जाती है पानी डालते ही। तो अभी मैं यहाँ नहा के आ चुकी हूँ। नहा के आने के बाद जो थोड़े बहुत <laughs> काम होते हैं वो निपटाएंगे। यहाँ मैं जो है प्लांट्स को थोड़ा केयर कर रही थी, कुछ काम निपटा रही हूँ इधर। और ये देखिए ये आ गई है मोना। ये यहाँ एक बच्ची है जो बहुत ही मतलब थोड़ा सा डिस्टर्ब भी है माइंड से और वैसे थोड़ी सी, लेकिन ये सब पता है आपको करना चाहिए अगर कोई ज़रूरतमंद है ना जिसको लगता है। और वो मुझे ही चिल्लाएगी बस लीना लीना लीना, शोर मचाती रहेगी जब तक मैं कोई भी चला जाए कुछ भी देने वो नहीं लेगी, उसको बस मेरे से चाहिए, वही खिला मुझे दे। <laughs> तो अगर आपके यहाँ भी कोई ऐसे बच्चे हैं ना तो प्लीज़ उनकी भी हेल्प कीजिए, कोई फ़र्क नहीं पड़ता इन थोड़ी थोड़ी चीज़ों से ना, कोई फ़र्क नहीं पड़ता। आज मैं वॉइस ओवर कर रही हूँ और आज संडे है, बट आज ये आई नहीं, शायद इसको लगता है कि संडे के दिन मेरी छुट्टी होती है तो मैं रेस्ट कर रही होंगी सुबह। तो मैं यहाँ हो चुकी हूँ रेडी ऑफिस जाने के लिए। मैंने नाश्ता कर लिया था और अपना टिफ़िन भी पैक कर लिया और अब मैं यहाँ तैयार हो चुकी हूँ जाने के लिए। और ये सिंपल सा, मैं एक्चुअली हॉस्पिटल में वर्किंग हूँ तो बहुत ज़्यादा हाई फाई बन के मैं नहीं जाती हूँ, तो ये मैं जा रही हूँ। और ये मैडम जी बैठी हैं हमारी, अभी मुझे बाय बाय करेंगी और मैं निकल जाऊँगी सीधा ऑफिस के लिए। तो यहाँ से मेरा ऑफिस भी डेढ़ घंटे का रास्ता है तो मुझे टाइम लग जाता है। और देखिए ये डाक कावड़ जा रही थी शाम को, तो ये मैंने थोड़ा सा क्लिप शूट किया वहाँ का। ये बहुत अच्छा फीलिंग कहते हैं ना, इतनी प्यारी फीलिंग है ये कि ये चीज़ें जब होती है ना तो बड़ा अच्छा लगता है। तो ये <laughs> डाक कावड़ की जो ये झांकियाँ होती है ना, ये झांकी जैसे शिव जी और पार्वती ये डांस करते हैं। तो चलिए मिलती हूँ नेक्स्ट वीडियो में, बाय बाय। और सब्सक्राइब करना मत भूलना। जय जय साईं।